लौहस पीति को जोड़ने के लिए बनी रोहतांग टर्नल बनकर तयार हो गई है और इस टर्नल का 29 सितंबर को परधान मंत्री नरिंद्र मोधी उधगाटन करेंगे वहीं इस टर्नल को लेकर सियासत भी कर्मा गई है कॉंग्रिस ने इस टर्नल का नाम अटल रखने पर सवाल खड़े किये हैं और टर्नल का नाम इंद्रा गांधी या सुतंतता सैनानी के नाम पर रखने की सलह दी है कॉंग्रिस अध्यक्ष कुल्दीप राठावर ने कहा कि इस टरनल का सपना पूर परधानमंती स्वर्गिय इंड्रा गांधी ने देखा था और 2010 में यूपे अध्यक्ष सोनिया गांधी ने इस टरनल के निर्वाण कारे का सिल नियास किया था और ततकालिन प्रधानमंती मन मोहन सिंग ने इस टैनल के लिए राश्ची चारी की थी उनकी एहम भूमी का रही भारतियों जनता पार्टी का कोई योगदान नहीं है मैं कहना चाहता हूं कि जो यह टनल इसका जो सपना था वो शिर्मती इंद्रा गांदी जी ने देखा था और वो दो टनल और भी लाउंस पीती में बनाना चाहती हैं तो उनका सपना था कि यह टनल बने और इसको मुर्त रूप जो है कॉंग्रिस की सरकार ने दिया हमारी जो यूप ये की चेर्मेन वो 28 जून 2010 को उनोंने शीला नयास किया उस समय के जो हमारे ततकालिन रख्षा मंत्री एंटिनी साथ थे मानिय मुख्या मंत्री शिरिवीर बदे सिंग जी जी उनके साथ थे तो उस समय जो है शीला नियास जो है इसका किया गया उसके बाद डॉक्टर बनमौन सिंग जो हमारे देश के परदान मंत्री थे उन्होंने जो है पूरा पैसा जितना भी अबंटित हुआ वो यूपिय की सरकार में हुआ और इनका तो कोई योगदान नी अब मुझे इस बात शब्द इस्तेमाल नहीं करना चाहता है हमारे देश के पूरो परदान मंत्री रहे हैं लेकिन इस टनल में उनका कोई योगदान नी रहा उजवल हिमाचिल के लिए शिमला से वीरो रिपोर्ट